जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA 2nd Semester, ठीक है, हिस्ट्री यानी madhyakalin itihas है दोस्तों। पेपर का नाम है हिस्ट्री ऑफ मेडिवल इंडिया, 1206 ईस्वी से 1526 ईस्वी तक, 2023 का ये पेपर है, ठीक है। तो सर इसे पढ़ने से क्या फ़ायदा होगा? देखिए 2023 का पेपर है, 2024 में भी ठीक इसी तरह से प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है दोस्तों। क्या होता है कि देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आप सब क्या होता है, जो प्रश्न होते हैं रिपीटेड होते हैं। इसमें 40 प्रश्न है, इसमें से कम से कम दोस्तों 10 से 15 प्रश्न आपके रिपीटेड होंगे, ठीक है। अगर आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा तो 10 से 15 प्रश्न आपके रिपीट होंगे, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखिएगा और आप लोग आइडिया भी लगा सकते हैं कि आपको किस तरह से प्रश्न पूछ सकता है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्लास है दोस्तों, और एक जिम्मेदारी मैं आपको दे रहा हूँ, इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा। इस तरह से शेयर बटन बना होगा, ठीक है, वहाँ पर, अ, यहाँ नीचे इस तरह से शेयर बटन बना होगा, ठीक है, यहाँ पर इस तरह से बना होगा। तो शेयर बटन पर क्लिक करके व्हाट्सएप पर ज़रूर इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास दोस्तों। इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। चलिए इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा है दोस्तों, देखिए पहला प्रश्न है आपका, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सैन्य विभाग को कहा जाता था। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह हर साल प्रश्न आता है। तो दोस्तों दीवान ए आरिज कहा जाता था। क्या कहा जाता था भैया? दीवान ए आरिज कहा जाता था। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सैन्य विभाग को दीवान ए आरिज कहा जाता था। देखिए जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वो बार बार रिपीटेड होते हैं, ठीक है। देखिए दूसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा है, दीवान ए बंदगान की स्थापना किसने की? तो दीवान ए बंदगान की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की, ठीक है। दूसरे का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, प्रश्न नंबर तीन क्या पूछा है। प्रश्न नंबर तीन दोस्तों हंड्रेड परसेंट आएगा, ठीक है, 2024 में हंड्रेड परसेंट आएगा, इसे लिख के रख लीजिए। बाबरनामा किस भाषा में लिखी गई थी? बाबरनामा दोस्तों तुर्की भाषा में लिखी गई थी, ठीक है। In which language Baburnama was written? तो तुर्की भाषा में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, प्रश्न नंबर चार क्या पूछा है। प्रश्न नंबर चार पूछा है, अलवार संत किसके अनुयायी थे? अलवार संत भगवान विष्णु के अनुयायी थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलो अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर पाँच आपका इसमें पूछा है दोस्तों, भारत में चिश्ती सिलसिले का संस्थापक कौन था? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न आएगा 2024 में, इसे लिख के रख लीजिए। भारत में चिश्ती सिलसिले का संस्थापक दोस्तों ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका क्या है। प्रश्न नंबर छः आपका पूछा है दोस्तों, सूफी संतों के निवास स्थान को कहा जाता था, यानी सूफी संतों के निवास स्थान को क्या कहा जाता था? खानकाह कहा जाता था। ये भी हंड्रेड परसेंट आएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते क्या है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर सात है आपका, सूफी सिलसिला जिसे संप्रदाय है, ठीक है, सूफी सिलसिला क्या है, एक संप्रदाय है, ठीक है, मूलतः संबंधित है, किससे संबंधित है भैया? तो इस्लाम से संबंधित है सूफी सिलसिला या फिर सूफी संप्रदाय इस्लाम से संबंधित है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर आठ है दोस्तों आपका, तुर्कान ए चहलगानी का गठन किसने किया? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इल्तुतमिश ने किया, ठीक है। तुर्कान ए चहलगानी का गठन इल्तुतमिश ने किया। अगला प्रश्न आपका देखते क्या है, प्रश्न नंबर नौ आपका इसमें पूछा है दोस्तों, भक्ति आंदोलन किस क्षेत्र से प्रारंभ हुआ? भक्ति आंदोलन दक्षिण से प्रारंभ हुआ, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। In which area Bhakti movement has started? South, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर दस आपका पूछा है दोस्तों, भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? Who was the organiser of Bhakti movement? तो भक्ति ऑर्गेनाइजे जो भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे रामानुजाचार्य हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ये भी हंड्रेड परसेंट आएगा 2024 में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते क्या है, प्रश्न नंबर ग्यारह आपका पूछा है, तुलुगमा पद्धति का प्रयोग, ठीक है, प्रथम प्रयोग बाबर ने किस युद्ध में किया था? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, ठीक है, फिर से मैं एक बार बता देता हूँ, तुगलुमा, ठीक है, तुलुगमा पद्धति का प्रथम प्रयोग बाबर ने किस युद्ध में किया था? तो पानीपत के युद्ध में किया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ग्यारहवां, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए बारह नंबर प्रश्न देखते हैं, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में मालवा का शासक कौन था? पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में मालवा का शासक महमूद द्वितीय था, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर तेरह देखेंगे आपको क्या पूछा है, कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता था? तो जैन जैनुल आबदीन को कहा जाता था, ठीक है, जैनुल आबदीन को कहा जाता था कश्मीर का Akbar, option number D correct है आपका। प्रश्न नंबर चौदह देखेंगे दोस्तों आपका क्या पूछा है, सिकंदर लोदी ने किस नगर को अपनी राजधानी बनाया? आगरा को अपनी राजधानी बनाया, ठीक है, सिकंदर लोदी ने आगरा को अपनी राजधानी बनाया था। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर पंद्रह आपका पूछा है, गज ए सिकंदरी का प्रचलन किसने करवाया था? गज ए सिकंदरी का प्रचलन दोस्तों सिकंदर लोदी ने करवाया था, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका क्या है, प्रश्न नंबर सोलह पूछा है, निम्नलिखित सल्तनत शासकों में से कौन अफगान मूल का था? यानी अफगा इनमें से दोस्तों चारों ऑप्शन में से कौन से जो इनमें से कौन सा वंश है जो अफगान था? तो लोदी वंश क्या था भैया, अफगानी थे लोदी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका सोलह का। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सत्रह आपका पूछा है, पानीपत का प्रथम युद्ध किसके मध्य लड़ा गया? पानीपत का प्रथम युद्ध इब्राहिम लोदी और बाबर के मध्य 1526 ईस्वी में लड़ा गया था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका क्या है। प्रश्न नंबर अट्ठारह है, निम्न में वह युद्ध जो जल एवं थल दोनों पर लड़ा गया। Which war of the following was fight on the boat and water. दोस्तों ये लड़ा गया था आपका घाघरा का युद्ध, ठीक है। घाघरा का युद्ध दोस्तों जल एवं थल दोनों पर लड़ा गया था। प्रश्न नंबर उन्नीस आपका पूछा है दोस्तों, बाबर के आक्रमण के समय निम्न में से कौन हिंदू राज्य था? पंजाब, गुजरात, खानदेश या विजयनगर? तो विजयनगर एक हिंदू राज्य था, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है। प्रश्न नंबर बीस आपका पूछा है, लोदी वंश के शासकों में भारत पर कितने वर्ष तक शासन किया? लोदी वंश के शासकों ने दोस्तों भारत पर कितने वर्ष तक शासन किया? तो पचहत्तर वर्ष तक, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर इक्कीस आपका पूछा है, भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा टोकन करेंसी का प्रचलन किसने किया था? मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा किया गया था, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। ये भी हंड्रेड परसेंट प्रश्न आएगा, याद रखिएगा। बाईस नंबर प्रश्न है दोस्तों, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला सुल्तान था। ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला सुल्तान फिरोज शाह तुगलक था, ठीक है। बाईस का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। ये भी आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है दोस्तों, ये प्रश्न आना है तो आना है 2024 में, ठीक है। ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला सुल्तान फिरोज शाह तुगलक। चलिए अगला प्रश्न आपका तेईस नंबर प्रश्न है, मुहम्मद बिन तुगलक पागल सुल्तान था, किसने कहा? ठीक है, who called Muhammad bin Tughlaq was crazy ruler. दोस्तों जो मोहम्मद बिन तुगलक था इसको पागल सुल्तान किसने कहा था? तो एल्फिंस्टन ने कहा था, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर चौबीस आपका पूछा है, किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है? तो दोस्तों निजामुद्दीन औलिया ने कहा था कि दिल्ली अभी दूर है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए पच्चीस नंबर प्रश्न क्या है। प्रश्न नंबर पच्चीस है, तारीख ए फिरोज शाही किसने लिखी? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न आएगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट लिख के रख लीजिए। तारीख ए फिरोज शाही, जितने भी दोस्तों बुक्स हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो पूछे जाएंगे, ठीक है। तो जियाउद्दीन बर्नी, ठीक है, तारीख ए फिरोज शाही किसने लिखी है? Ziauddin Barani, option number C correct है आपका। प्रश्न नंबर छब्बीस आपका इसमें पूछा था दोस्तों, दिल्ली सल्तनत में पहली बार सिंचाई के लिए कुएं तथा नहरों का निर्माण करवाया किस शासक ने करवाया था भैया? तो फिरोज तुगलक ने करवाया था, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका छब्बीस का।
चलिए प्रश्न नंबर सत्ताईस देखेंगे आपका क्या पूछा है, निम्नलिखित में से किस शासक का वास्तविक नाम गाजी मलिक था? तो दोस्तों गयासुद्दीन का, ठीक है, गयासुद्दीन तुगलक का वास्तविक नाम गाजी मलिक था। देखिए आपके एग्जाम में इस प्रश्न को दूसरे तरह से कैसे पूछेगा, गयासुद्दीन का दूसरा नाम क्या है? गाजी मलिक, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न क्या है, बरीद ए मुमालिक कहा जाता था, ये गुप्तचर विभाग को कहा जाता था दोस्तों, वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये आएगा जरूर, ठीक है। बरीद ए मुमालिक कहा जाता था गुप्तचर विभाग को, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका अट्ठाईस का। चलिए प्रश्न नंबर उनतीस देखते हैं आपका क्या है, निम्नलिखित में से बलबन ने कौन सी उपाधि धारण की थी? बलबन ने जिल्ले इलाही की उपाधि धारण की थी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका उनतीस का। प्रश्न नंबर तीस देखेंगे आपका क्या है, अमीर खुसरो ने जलालुद्दीन खिलजी के सैनिक अभियानों का वर्णन किया है, किसमें किया है भैया? यह एक किताब है, ठीक है। अमीर खुसरो खुसरो ने जलालुद्दीन खिलजी के सैनिक अभियानों का वर्णन मिफ्त उल फुतूह में किया है, किसमें किया भैया? मिफ्त उल फुतूह में, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दोस्तों इस क्लास को क्या करिएगा, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा या तो आप इसे सेव कर लीजिएगा, ठीक है। इकतीस नंबर प्रश्न है आपका, देखिए इकतीस नंबर प्रश्न आपका पूछा है, अलाउद्दीन खिलजी का मूल नाम था। अलाउद्दीन खिलजी का मूल नाम है अली गुरसप्पा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। दोस्तों अगर आपके पास यह पेपर नहीं है तो आप क्या करेंगे, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। वहाँ से आपको क्या कैसे मिलेगा पीडीएफ, इस क्लास के ठीक नीचे, ठीक है, ये वो वहाँ पर मैं क्लास सेंड किया रहता हूँ, उसके ठीक नीचे आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है, पीडीएफ भी मिल जाएगा आपको। चलिए आपका बत्तीस नंबर प्रश्न है, उमदत उल निस्बा की सॉरी इसमें ठीक से दिखाई नहीं दे रहा, मैं फिर से इसको पढ़ने का प्रयास करता हूँ। देखिए उमदत उल निरवा की उपाधि किसकी थी? तो दोस्तों यह रजिया सुल्तान की थी, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका बत्तीस का, ठीक है। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग जब पेपर भेजते हैं तो थोड़ा फ़ोटो सही से इसका खींचा करिए, ठीक है, लाइट ऑन करके। इसमें से कई सारे प्रश्न ऐसे हैं जो फ़ोटो हिल गया है, ठीक है, ब्लर हो गया है। तैंतीस नंबर प्रश्न है आपका, अमीर ए आखूर होता था। अमीर ए आखूर दोस्तों शाही अश्वशाला का मुख्य अधिकारी होता था, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका, वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। चलिए।
अगला प्रश्न आपका देखते हैं, चौंतीस नंबर क्या है, लौह और रक्त की नीति किसने अपनाई थी? तो बलबन ने अपनाई थी, ठीक है। लौह और रक्त की नीति किसने अपनाई? बलबन ने। अगला प्रश्न देखते हैं आपका क्या है, प्रश्न नंबर आपका इसमें पैंतीस है, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली पर शासन किया? रजिया सुल्तान, चांद बीबी, मेहरुन्निसा, हजरत महल। तो ये तीनों ने नहीं किया था, चांद बीबी, मेहरुन्निसा और हजरत महल ने नहीं किया, रजिया सुल्तान ने दिल्ली पर शासन किया था, ठीक है। पैंतीस का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए ऑप्शन नंबर आपका सॉरी प्रश्न नंबर छत्तीस है आपका, चांदी का टंका और तांबे का जीतल जारी करने वाला शासक था, तो इल्तुतमिश था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। इल्तुतमिश ने दोस्तों चांदी का टंका और तांबे का जीतल चलाया था, ठीक है, उस समय। ये छत्तीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। ये भी लगभग लगभग हर एग्जाम में रिपीट होता है, तो उस प्रश्न को बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। सैंतीस नंबर प्रश्न क्या है आपका, सुल्तान बनने से पूर्व इल्तुतमिश कहाँ का सूबेदार था? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बदायूं का सूबेदार था भैया, ठीक है। इल्तु जो सुल्तान बनने से पहले जो इल्तुतमिश था भैया, यह बदायूं का सूबेदार था, ठीक है, बदायूं का सूबेदार था। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, अड़तीस नंबर प्रश्न क्या है, आराम शाह कितने महीने तक सिंहासन पर रहा? आराम शाह दोस्तों छः महीने तक सिंहासन पर रहा। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन है, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया है? तो दोस्तों जो गयासुद्दीन तुगलक है, यह क्या है, कुतुबुद्दीन निर्माण में योगदान नहीं दिया। बाकी इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक और फिरोज शाह तुगलक ये सभी क्या है, कुतुब मीनार के निर्माण में कुछ न कुछ योगदान रहा है, गयासुद्दीन तुगलक का नहीं रहा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। ये लास्ट प्रश्न है दोस्तों, चालीस नंबर प्रश्न है आपका, गुलाम वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई? गुलाम वंश की स्थापना आप सभी लोग जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा की गई थी। कक्षा छः से आप लोग पढ़ते आ रहे होंगे इसे, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हर बार ये पूछता है। दोस्तों क्लास अच्छी लगी होगी तो इस क्लास को शेयर ज़रूर करिएगा, मैंने आपको जिम्मेदारी दी है व्हाट्सएप पर कम से कम एक लोग को शेयर ज़रूर करिएगा इस क्लास को, ठीक है। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।